अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें Dangal Play ऐप।
तेरा मेरा रक्षाबंधन।
मेरी लाडो।
मैंने कहा था ना, बच्ची को माँ की जरूरत है। कणक बहू सा के बच्ची को दूध पिलाने के बाद बच्ची एकदम से शांत है। माँ के आंचल की जगह दुनिया में और कोई ना ले सकता।
मूसा, सब ठीक है ना? मतलब मेरी बच्ची एकदम ठीक है ना?
ठीक है।
तो फिर आप परेशान क्यों दिख रहे हैं?
सेवा, मैं परेशान इसलिए हूँ कि मैं ये सोच रहा हूँ कि ये खेल और कितना लंबा चलेगा। आखिर एक बच्चे को उसकी माँ से कितनी देर तक दूर रखना पड़ेगा।
मूंगसा सही कह रहे हैं, हमें इस मुश्किल का कोई ना कोई रास्ता निकालना होगा। बच्चे को बाहर की हवा, धूप, पानी की जरूरत है।
देखो, बात तो तुम दोनों ठीक कह रहे हो। ये जगह मेरी बच्ची के लिए ठीक ना है। निकालता हूँ कोई रास्ता मैं।
भाई साहब, आज तो लाडो का भी नामकरण है। मैं अपनी लाडो को खूब सजाऊंगी, एकदम राजकुमारी लगेगी मेरी लाडो। एकदम राजकुमार लगता है मेरा बेटा। तुझे मैं किसी की नजर नहीं लगने दूंगी बाबू, किसी की भी नहीं।
मूंगसा ने भी बहुत कोशिश की थी, पर ये बोतल वाला दूध पीती नहीं है।
भाई साहब, मैं कोशिश करती हूँ, क्या पता एक माँ के हाथों से पी ले।
मत रो ना, क्या हो गया वापस? कल तो दूध पी रहा था, अभी फिर से क्या हो गया तुझे?
भाई साहब, मेरा बच्चा भी भूखा होगा।
चिंता ना कर, मैं कुछ करता हूँ।
क्या हुआ?
वाह, पता नहीं फिर से इसे क्या हो गया है, आज फिर ये दूध पीने से इनकार कर रहा है। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कल तो सब सही था।
दो मुझे दो। एक काम करो, आप जाके वो बोतल वाला दूध बना के ले आओ, वो शायद बोतल वाला पी लेगा।
पर नवजात बच्चों के लिए ना माँ का दूध ही सही होता है, बाहर का दूध नहीं पिलाते हैं।
हाँ पता है, लेकिन ये आपका बेटा है ना, कोई और बच्चा होता तो शायद एक बारी में मान भी जाता, लेकिन आपका है तो थोड़े नखरे तो दिखाएगा ही। एक काम करो, आप आंखें मत दिखाओ, जाके दूध बना के लाओ, मैं तब तक इसको संभालता हूँ, पिला देंगे दूध, चिंता ना करो। जाओ जल्दी करो, भूखा है। पकड़ पकड़ पकड़, ध्यान से ध्यान से। सुन, मैं दरवाजे पे खड़ा हूँ, नजर रख रहा हूँ, तू जल्दी से दूध पिला दे।
हे भगवान, रसाल कनक मालकिन के बच्चे को अपना दूध पिला रही है।
ये खबर तो जाकर बड़ी मालकिन को देनी होगी, तब होगा हंगामा जब कनक भाई साहब को पता चलेगा और बड़ी मालकिन मुझे देगी तकड़ा सा इनाम।
रसाल, कनक जी आ रही है, जल्दी कर, मैं उनको बातों में उलझ जाता हूँ। अरे कनक जी, आप दूध ले आई आप?
हाँ।
लेकिन आपने क्या इस शीशी को पहले वो पतीले में पानी डाल के उबाला? नहीं उबाला होगा, चलो एक बार पहले उबाल देते हैं, उसके बाद दूध भरेंगे इसके अंदर हम लोग दोनों मिलके। चलो आओ।
शिवा, माँ मैं हूँ और माँ जैसी बातें कर रहे हो तुम।
हाँ <laughs> लेकिन मैंने कहा था आपसे ना कि वो मैं बच्चे का ख्याल रखूंगा बिल्कुल आपके साथ, और आपने कहा था ना कि पहले सब कुछ मुश्किल लगता है लेकिन बाद में सब आ जाता है, तो मुझे आ रहा है ना, तो चलो आओ उबाल के आते हैं।
बहुत अच्छी बात है कि तुम्हें इतनी परवाह है, पर मैंने बोतल को उबाल लिया है, उसके बाद ही दूध भरा है इसमें। चलो।
उबाल लिया है? ज्यादा गर्म तो नहीं है ना? ठीक है चलो आओ पिलाते हैं फिर। आओ।
अरे ये तो फिर वो केस हो गया। शिवा
कोई बात नहीं, रोते रोते थक के सो गया होगा, सोने दो, चिंता ना करो, जब उठेगा ना मैं खुद दूध पिला दूंगा उसको। ये मैं हूं ना बाप इसका। आप एक काम करो ना, जब तक ये सो रहा है जल्दी से जाके तैयार हो जाओ, नामकरण के लिए बाद में समय नहीं मिलेगा आपको। जाओ जल्दी करो, जाओ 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 जाओ।
अगर हमारा छोरा हुआ या छोरी हुई तो क्या नाम रखेंगे?
छोरा हुआ तो धे और छोरी हुई तो रज्जू।
जानती थी अपने बच्चे को किसी और की गोद में डालने की परीक्षा आसान ना होगी। आज एक और परीक्षा की घड़ी है जब मैं और अर्जुन बच्चे के माँ बाप होके भी अपने बच्चे का नामकरण नहीं कर सकते।
पक्की खबर है क्या?
100% पक्की खबर है।
अगर थारी खबर गलत निकली ना तो मैं थारी जान ले लूंगी।
झूठी खबर हो ही नहीं सकती मालकिन, खुद अपनी आंखों से देख कर आ रही हूँ। रसाल खुद कनक के बच्चे को अपना दूध पिला रही थी।
तो यहाँ खड़ी के कर रही है? जा जाके काम पे लग।
क्या नाम रखूं मैं मेरे बेटे का? चांद का टुकड़ा ही रख दूं?
कनक भाई साहब, वो पूजा के लिए जो प्रसाद बनाया है उसका क्या करना है, ले आए?
हाँ ले आओ।
भाई साहब वो हमारे को समझ में नहीं आएगा कि कितना लाना है, आप चलिए ना हमारे साथ।
ठीक है, मैं खुद ही ले आती हूँ।
लगता है इसने उस वक्त ठीक से दूध नहीं पिया, इसलिए इसे भूख लग गई है फिर से। मुझे सबसे छुपा के इसे दूध पिलाना होगा, पर भाभी साहब या किसी ने देख लिया तो क्या होगा?
भाई साहब मैं ना आप ही के पास आ रही थी, रसाल भाई साहब के बच्चे को कहीं लेकर चली गई है।
बिना मुझसे पूछे कैसे मेरे बच्चे को लेकर चली गई वो? कहाँ गई है?
वो वहां लेकर गई है।
क्या हो रहा है ये सब?
वो बच्चा रो रहा था तो मैंने सोचा कि मैं।
तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे बच्चे को दूध पिलाने की?
अब मैं समझूं, तकलीफ इसे नहीं है कोई, ये मान रहा है ये जो तू कर रही है।
भाभी क्यों रो रहा था? मुझे लगा बुखार।
कनक जी शांत हो जाइए।
शांत हो जाओ। पूछो अपनी बहन से क्या कर रही थी वो, मेरे बच्चे को अपना दूध पिला रही है। तभी मैं सोचूं मुझसे जुड़ क्यों नहीं पा रहा है वो, क्यों क्यों मुझे अपनाता नहीं है, क्यों मेरे दूध से इनकार करता है? क्योंकि ये तुम्हारी बहन मेरे बच्चे को मुझसे दूर कर रही है, छीनना चाहती है।
फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले ऐप।